Friends, welcome to my channel Neema's corner और मैं हूं नीमा। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूं मेरी लाइफ के ऐसे तीन सिंपल बट गोल्डन रूल्स की जिन्होंने मेरी लाइफ को बहुत ही आसान बना दिया, मेरे दिमाग को बहुत ही शांत बना दिया। अगर आपको भी ना किच किच पिच पिच लगी रहती है ना ज़िंदगी में, तो आप भी इन सिंपल तीन रूल्स को फॉलो कर सकते हो। सबसे पहले तो सबकी परवाह करना छोड़ दो। लाइफ में आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, अगर आप सबको खुश करने बैठ जाओगे ना तो आपको कोई खुश नहीं करने वाला और ना आप अपने आप के लिए टाइम निकाल पाओगे, ना आप अपने बच्चों के लिए निकाल पाओगे। देखो, अगर मैं सिंपल भाषा में समझाऊँ ना आपको कि आपके पास होनी चाहिए एक सिंपल सी लिस्ट। अगर आपको 40 लोग जानते हैं या 400 लोग जानते हैं, सबकी लिस्ट बनाओ, या घर वालों में ही, रिश्तेदारों में ही उनकी लिस्ट बनाओ। अब आप उसके आगे ना टिक करना शुरू करो कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो इनमें से कितनों को फ़र्क पड़ेगा। सिंपल। कई लोग तो आते हैं फ़ोन पे सिंपैथी दे के चले जाते हैं, बट इनमें से कितने ऐसे लोग हैं जो आपके घर आएंगे, आपके पति के लिए खाना बनाएंगे, आपके बच्चों को खाना बना के खिलाएंगे। अगर उन 40 या उन 400 लोगों में से सिर्फ 4 लोग ऐसे हैं ना, चाहे वो आपके पेरेंट्स हों, आपके भाई बहन हो, आपकी ननद हो, आपके सास ससुर हो, तो वो ही 4 लोग आपकी लिस्ट में होने चाहिए। मैं आपको कभी भी नहीं बोलूँगी कि आपके घर में अगर 40 लोग हैं तो आप 40 के 40 को खुश करना शुरू कर दो। कोई खुश नहीं कर सकता भाई, भगवान इंसान को नहीं खुश कर पाए तो आप क्या खुश कर लोगे। कई लोग मैंने ऐसे देखे हैं जो आज दूसरे भगवान की पूजा कर रहे हैं, कल दूसरे भगवान की पूजा कर रहे हैं, ये सोच के कि उन्होंने तो मेरी मुराद पूरी नहीं करी, ये कर देंगे। तो जब इंसान भगवान को इतना जल्दी जल्दी बदल रहा है तो वो आपकी क्या, आपके लिए क्या लॉयल रहेगा। सिंपल सा मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि कभी भी ना इस बात के पीछे मत दौड़िए कि मैं सबको खुश कर लूँगी, कभी भी नहीं। और जिस दिन आप ये बात समझ गए ना, बिलीव मी, आपकी ज़िंदगी की आधी से ज़्यादा टेंशन्स ख़त्म हो जाएंगी। दूसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम औरतों के साथ होती है, हम हर चीज़ के लिए हाँ बोल देते हैं। मतलब कोई भी मुझसे बोलेगा ना कि नीमा क्या तुम ये कर लोगी, हम बोलेंगे हाँ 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 कर लेंगे पक्का। <laughs> चाहे ये घर में हो चाहे ये ऑफिस में हो, मतलब क्योंकि ना ऑफिस में भी हमारे दिमाग में 500 चीज़ें चल रही होती हैं कि यार नौकरी नहीं छोड़नी, नहीं तो घर पे बैठना पड़ेगा, नहीं तो सास की बातें सुननी पड़ेंगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो हम इतना ज़्यादा वर्क प्रेशर अपने ऊपर ले लेते हैं ना, क्योंकि हम ना ही नहीं बोल पा रहे किसी काम को। तो अपनी लाइफ में इस बात की लिस्ट बना लो चाहे तो कि आप कितना काम कर सकते हो, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि भाई मेरा जो बुढ़ापा 60 साल में आने वाला था वो 40 साल में ही आ जाए, मेरे सर पे बैठ जाए और बोले भाई तुम तो 20 साल का ओवर टाइम कर चुकी है तो अब तो बुढ़ापा तेरा आ चुका है, अब तू बिस्तर पे पड़ जा। क्योंकि मुझे पता है कि जिस दिन मैं बिस्तर पे पड़ गई ना तो हमें देखने वाला कोई नहीं है। हमारे बच्चों को कौन खिलाएगा, मुझे ही खिलाना पड़ेगा। आप खुद सोचो कि अगर आज की डेट में भी 2 दिन 4 दिन आपको बुखार आ जाता है तो आपके बच्चों के लिए खाना कौन बनाएगा?
कौन बनाएगा? आप ही उठ के बनाओगे, चाहे कैसी भी हालत हो, दवाई खा के। अगर आप अपने बच्चों के लिए खुद कर रहे हो ना, तो आप ये सोचो कि आप इतना प्रेशर किसके लिए ले रहे हो। अपने पे सबसे ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि अगर आपको कुछ हो गया तो आपके बच्चों को कोई नहीं देखने वाला। मैं तो यही कहती हूँ कि भाई अगर मम्मी को कुछ हो जाए ना तो बच्चों को कोई नहीं देखने वाला। तो प्लीज़ हर बात के लिए हाँ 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 कहना बंद करो। जितना आप प्रेशर ले सकते हो उतना ही प्रेशर लो। आप प्रेशर कुकर नहीं हो कि आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई इसके बाद तो सीटी बज जाएगी, तो आपकी कोई सीटी नहीं बजने वाली। तो प्रेशर लिमिट में ही लीजिए। तीसरी चीज़, अपने लिए टाइम ज़रूर निकालें। अब इसका मतलब ये नहीं है कि पार्लर चले जाओ, चार छः हज़ार रुपये अपने फेशियल वेशियल पे, बालों वालों पे लगा के आ जाओ। मैं खुद फेशियल कराए हुए मुझे सालों हो जाते हैं, तो मैं आपको क्या ही एडवाइस दूँ। बट हाँ, मैं आपको ये ज़रूर बोलूँगी कि आप अपने पैशन के लिए, चाहे तो आपको कुकिंग का पैशन है तो वो आप कर सकते हो। आजकल तो इतने फ्री प्लेटफॉर्म्स हैं कि जहाँ से आप कुछ ना कुछ कर सकते हो, चाहे तो यूट्यूब हो। मैंने तो Instagram पे भी यार कितनी औरतों को देखा है जो Instagram पे छोटी-छोटी सी वीडियोस डालती हैं अपनी कुकिंग से रिलेटेड। उसमें कोई शोबाजी नहीं होती, सिंपल सा कुकिंग होता है। और मैं उन औरतों को बहुत सपोर्ट करती हूँ कि भाई आप में इतने गट्स हैं कि आप अपनी किचन की रेसिपीज़ हमें दिखा रहे हो, बहुत ही सही लगता है। अगर आपका कोई ऐसा पैशन है तो ये मत सोचिएगा कि इसे कौन देखेगा, पूरी दुनिया बैठी है आपको देखने के लिए। बस ये सोचिए कि आप उस प्लेटफॉर्म पे आओगे और पूरी दुनिया आपका इंतज़ार कर रही है। जिस दिन आप में ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा ना, बिलीव मी, आप अपनी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हो। तो अपने ऊपर और अपनी जो पैशन है उसको बहुत ज़्यादा टाइम दीजिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि नहीं यार मैं आज कुछ नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मुझे अभी गाजर का हलवा बनाना है, अभी मुझे ये करना है। बहाने आप दुनिया को दे सकते हो, बट अपने आप को तो आपको पता है ना कि आपने काम क्यों नहीं किया। तो बहाने मत बनाइए। अगर मुझे पता है कि मैंने वीडियो शूट करना ही है तो मैं रात के 11 बजे शूट करूं चाहे रात के 3 बजे शूट करूं, मेरी ऑडियंस को नहीं पता, बट मुझे तो पता है ना कि मैं अभी कितने बजे शूट कर रही हूँ। मैं अभी <laughs> इतनी ठंड में इतना सा कुर्ता पहन के, पतला सा कुर्ता पहन के शूट कर रही हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे पता है ये मेरा काम है और मैं अपने काम से प्यार करती हूँ। तो अगर आप भी अपने काम से प्यार करते हो तो उसे फॉलो ज़रूर कीजिए। ये मत सोचिए कि टाइम नहीं है, मैं कैसे टाइम निकालूँ। टाइम निकालने वाले सुबह 3 बजे उठ के, 4 बजे उठ के भी टाइम निकाल लेते हैं। टाइम निकालने वाले रात को 2 घंटे लेट भी सो जाते हैं। बट एक एज के बाद ना आप खुद फेलियर फील करने लग जाओगे कि यार मैंने अपनी लाइफ में वो टाइम मिस कर दिया जिसमें मैं कुछ कर सकती थी। तो अपने लिए टाइम ज़रूर निकालिए, अपने पैशन के लिए टाइम ज़रूर निकालिए और ज़बरदस्ती के कामों में मत घुसिए। कोई बोले कि भाई उसकी बहू ने तो बहुत अच्छा गाजर का हलवा बनाया था, हमारी बहू को तो आता ही नहीं है, और फिर आप बोलोगे नहीं मम्मी जी मैं ट्राई करती हूँ, चाहे आपको आता नहीं है तो साफ बोल दो ना नहीं आता है, जाओ बाहर से ख़रीद के खा लो, क्या दिक्कत है इसमें। आप लाओगे, बनाओगे, खाने के बाद भी सब बुराई ही करेंगे, क्योंकि ये तो आदत ही होती है सबकी कि भाई उतना मज़ा नहीं आया जितना उसके में खाने में आया था। तो भाई पहले ही मना कर दो ना, नहीं हाँ मुझे नहीं आता बनाना, आप सिखा दो, आ जाओ आप आ जाओ। तो जब उनको करना पड़ता है ना तो वो खुद ही बोलते थे नहीं हम बाहर से ले आएंगे, छोड़ो। <laughs> <laughs> तो उम्मीद करती हूँ ये तीन जो मेरी लाइफ के गोल्डन रूल्स हैं ना, ये आपकी लाइफ को भी थोड़ा सा आसान बना देंगे। और मैं तो आपको बिल्कुल बोलूँगी, मैंने पिछले चार साल से यूट्यूब पे काम करना शुरू किया है और ये आज की डेट में मैं मैं आपको बता नहीं सकती हूँ मैं कितनी पैशनेट हूँ <laughs> इस चीज़ को लेके कि मैं सोते जागते नहाते खाते पीते यही सोचती रहती हूँ कि मैं आज कितनी वीडियोस शूट कर लूँ। मतलब आप बिलीव नहीं करोगे, एक दिन ऐसा भी हो जाता है कि मैं शूट नहीं कर पाती हूँ, बट मैं पूरा ये कोशिश करती हूँ कि हफ्ते में चार दिन मैं ऐसे रखूँ जिसमें मैं कम से कम आठ से दस वीडियोस को शूट कर लूँ जो मेरे पूरे हफ्ते चले। मैं रोज़ वीडियोस को शूट नहीं करती हूँ, बट हाँ जिस दिन बैठती हूँ उस दिन कम से कम तीन चार वीडियोस को शूट कर लेती हूँ, चाहे मुझे रात के एक बजे, दो बजे, तीन बजे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएंगे। और हाँ, ये तीन रूल्स अपनी लाइफ में ज़रूर अपनाइए क्योंकि आपको भी ना थोड़े से आराम की ज़रूरत है। Thank you, thanks for watching, bye.